आदाप और नमस्कार मैं हूँ सुल्तान कुरेशी और आप देख रहे हैं भीवंडी समय न्यूज हम लोग का यह प्रोडेक्शन का मकसद यह है कि मुंसी पाल्टी में जो कमिशनर बैड़े हैं अगर वह इस चीज को देख के भी नदर अंदास करते हैं तो उनका मकसद क्या है और वह बैड़े क्यों है वहां पर हमारा बच्पान आज हम लोग स्कूल टाइम से लेके कॉलेज ग्रेजुएशन सब कुछ करके आज जोब पर है आज मेडिकल रिप्रेजेंटेट्व हम लोग का टीम है जो आज इस पूरे भ्योंडी में घुमते हैं अम लोग और यह घड़े में घुम रहे हैं कि हम लोग हमारे बच्चों को भी यह घड बिजी है बाद में आओ यह क्या चीज है यह कमिश्णर को कुछ मतलब कुछ पड़ी नहीं है ब्योंडी के आवाम की कोई उनको जरूरत नहीं है बस जो चाहेंगे अपने मूँसे बोल देंगे आगे फरवर्ड कर देंगे और अपनी कार में बाट की निकल जाएंगे 65 एर्स में पूरा इंडिया गुमाओं बच्पन में फिलिम देखते थे डाकुलो की तो वहाँ पर भीयड होता था भीयड जा पुलिस की गाड़ी नहीं जा सकती गौर नहीं जाकता रोड ऐसा था उचसे खराब रोड भ्युवणडी का हो गया है जिसे चंबल का भीयड द अच्छे को डेली टीचर उसको बोलते हम रोज तुम लेडा दम क्या करेंगे हर किसी को तकलिफ है रिक्षा वालों का चेसिस टूड जाता है दस साल के रिक्षा पास साल में भंगाड हो जाता है दवा खाने में हट्डी के डॉक्टर का पेशन बहुत बढ़ गया है लेड जो हमारे ब्योंडी के कमिस्टर साब है जो ब्योंडी सीटी के मुस्यूपल्टी के जिम्मेदार लोग है मैं उनसे रिक्षेस करता हूं कि अपनी ब्योंची गाड़ी में पूरी फेमिल को विठा के सीटी का दोरा करो अगर रात में तुमको डंटा नहीं मारी तो हम यह प ब्योंडी पर जाता है चार घंटता लगता है थाना तक पोजने के लिए हितना खड़ा है diver है चोटा मूटा रोड पर उंभा फैसा किदर जाता है अब भंभा खरित है जिस्टी बढ़ते है बिसकुट हटे जिस्टी बढ़ते है अगरे सरकार ने भी नमाग को टेक्स फ्री किया हुआ था यहां तो नमाग पे भी टेक्स लेके रोड ऐसा मिल रहा है हमारे बुड़े बोलते हैं कि इससे अच्छी सरकार अंगरेज लोकी थी हम तो समझते हो तो बहुत अत्याचारी तो इंडिया को लुटने आते इससे बड़े लुटने तो अभी दिखे रहे हमको जो हमें बिना मांगे मिलना पड़ चाहिए था आज हमको इसके लिए इतना एच्छेजाज करना पड़ रहा है और मैं आपको कहना चाहूँगा आप ही जो मीडिया वाले है आप ही जो मीडिया वाले है जिनको हमारे लेजिसलेटिव मेंबर MLA महेश चौगले साब ने बुला कर कहा था कि हम आठ दिन के अंदर दरगा रोट दिवान शा का काम शुरू करेंगे एक बार नहीं आपको दो बार बिलाया एक बर अपनी ऑफिस में बुला कर उनकी मीटिंग थी जब भी बोला और दूसरी बर कमिशनर से मीटिंग लेने के बाद उन्होंने बोला कि हम आठ दिन के अंदर इस रोट का काम शुरू करेंगे तो इस रोट का काम आठ दिन के अंदर शुरू क्यों नहीं हुआ काम रोट पुरा बन गया कामदगर का पुरा रोट बन गया कामद वराल देवी का रोट पुरा बन रहा है तो ये दो चर रोट पे आप क्यों इसको काम को ने शुरू कर रहे हैं एक दरगा रोट है थाना रोट है निजाम पुरा ये रोट भी हमारे को बना के चाहिए कि रोड के सिवाथ दो नमबर के बिल्डिंग खाली बनती हैं। बादला करा ले बिगंडी शहर से और बिल्डिंगों पे द्यान कम दे शड़क पे द्यान ज्यादा दे उनका भी फाइदा है हमारा भी फाइदा है सबका फाइदा यह इसी लिए है यह देख लीजिए इस वक तमाम शहरियों के फरियाद है लोग एक पीसफुल खामोश इतजाज के खातिर इन्सानी जंजीर बना कर खड़े हैं हमारी फर्याद कार्पोरेशन की बेबसी से, कार्पोरेशन की खामोशी से जो कार्पोरेशन खामोश तमाशाई बनकर लोगों को तकलीफ देने के कगार पर है हमारे कमिशनर साथ बिल्कुल टस्से मस होने को तयार नहीं है हजार बार बलके मैं हजार बार कहता हूँ कई बार उनके सामने भीवेंडी के केसेस अखबारात की सुरुखियों में सोशल मीडिया पर है उन्हें चाहिए था कि तवज्जा देते और भीवेंडी के सड़कों को सही करते लेकिन हम जिस शहर में रह रहे हैं कमिशनर साहब की यादधानी के लिए जाएं और उनकी तवज्जे इस तरफ दिलाएं लेकिन उन्हेंने हर मुमकिन कोशिश के बाद भी जो है इस पर कोई एक्शन नहीं लिया आज भी हम कार्पोरेशन के कमिशनर साहब से आज भी हमारी मुद्बाना गुजारी शहपील है कि इस तरफ आप कब तवज्जा देंगे कई सारी जाने जा चुकी है बहुत सारे लोग जखमी हो चुके हैं रिक्शा वाले, फोर्विलर वाले, बाइक वाले और स्कूल के तलबा हर तबका जो है मुतासिर है अपनी फर्याद कर रहा है तो कमिशनर साहब कब हमारी फर्याद को सुनेंगे वो इसका हमें जवाब दे दें